उड़ीसा के बालासोर जिले में हुए ट्रेन हादसे ने पूरे देश को झंझोर कर रख दिया। इस हादसे में तीन सौ से ज्यादा लोगों की जान चली गई, वहीं हजारों यात्री बुरी तरह जख्मी हुए हैं। कहा जा रहा है कि ये संख्या अभी और भी बढ़ने वाली है। खैर, इस भयानक ट्रेन हादसे ने बीते कई दशकों में हुए कई उन ट्रेन हादसों के जख्म ताजा कर दिए जिन्होंने कभी पूरे देश को रुलाया था। भारत में होने वाले रेल हादसों में हर साल कई जानें जाती हैं। रेल दुर्घटना की कई वजह होती हैं, जिनमें तकनीकी खराबी, मानवीय भूल, लापरवाही, खराब मौसम जैसी वजह शामिल है। तो चलिए आज उन रेल हादसों के बारे में हम आपको बताते हैं जिन्होंने कई जिंदगियां छीन ली थी। इस फहरिस्त में सबसे पहला नंबर आता है बागमती नदी ट्रेन हादसे का। ये देश के इतिहास में एक ऐसा रेल हादसा था जिसने सिर्फ देश को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को झकझोर कर रख दिया था। क्या था ये पूरा घटनाक्रम, चलिए आपको तफसील से बताते हैं। बरसात का मौसम था, शाम का समय था और तारीख थी छह जून और साल था उन्नीस सौ इक्यासी का। यात्रियों से खचाखच भरी नौ बोगियों वाली पैसेंजर ट्रेन मानसी से सहरसा के लिए जा रही थी। ट्रेन बदला घाट और धमारा घाट स्टेशन के बीच पड़ने वाली बागमती नदी पर बने पुल से गुजर ही रही थी कि उसी वक्त सबसे बड़ा हादसा हो गया। पिछले सात डिब्बे ट्रेन से अलग होकर नदी में गिर गए। बरसात का मौसम था तो बागमती का जलस्तर भी बढ़ा हुआ था। पलक झपकते ही ट्रेन नदी में डूब गई। ट्रेन के उन सात डब्बों में सवार यात्रियों को बचाने वाला वहां कोई नहीं था। आसपास के लोगों के नदी के पास पहुंचने तक सैकड़ों लोगों की नदी में डूबकर मौत हो चुकी थी। इस हादसे को भारत का सबसे बड़ा और विश्व का दूसरा सबसे बड़ा रेल हादसा बताया गया। हादसे के कई दिनों बाद तक सर्च ऑपरेशन चला। गोताखोरों की पांच दिन की कड़ी मशक्कत के बाद नदी से दो सौ से भी ज्यादा लाशें निकाली गई। सरकारी आंकड़े कहते हैं कि इस हादसे में लगभग तीन सौ यात्रियों की मौत हुई, जबकि आसपास के लोगों का कहना था कि इस रेल हादसे में करीब आठ सौ लोगों ने अपनी जान गंवाई। अब बात करते हैं फिरोजाबाद रेल हादसे की। तारीख थी बीस अगस्त उन्नीस सौ पचानवे। रात के करीब दो बजकर छियालीस मिनट पर दिल्ली जाने वाली कालंदी एक्सप्रेस फिरोजाबाद से निकली थी। ट्रेन को चला रहे थे loco pilot S N Singh.
उन्होंने देखा कि ट्रैक पर नीलगाय खड़ी है। इससे पहले कि वो ट्रेन को रोक पाते कि ट्रेन नीलगाय से जा टकराई। इस टक्कर की वजह से ट्रेन के वैक्यूम ब्रेक एक्टिव हो गए और ट्रेन अपनी जगह पर खड़ी हो गई। इसके बाद फिरोजाबाद स्टेशन के पश्चिमी केबिन पर असिस्टेंट स्टेशन मास्टर ने केबिन मैन से फोन करके ट्रैक के क्लियरेंस के बारे में पूछा, जिसके जवाब में उस तरफ से बताया गया कि ट्रैक क्लियर है। स्टेशन मास्टर ने पुरुषोत्तम एक्सप्रेस को हरी झंडी दे दी, जिसे उसी ट्रैक से गुजरना था जिस पर कालिंदी एक्सप्रेस खड़ी थी। सौ किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज्यादा रफ्तार से पुरुषोत्तम एक्सप्रेस फिरोजाबाद स्टेशन से निकली। थोड़ा ही आगे चलकर ड्राइवर ने देखा कि ट्रैक पर एक ट्रेन पहले से खड़ी है। ड्राइवर के पास इमरजेंसी ब्रेक लगाने का ऑप्शन था, लेकिन वो जानते थे कि इतनी रफ्तार में ब्रेक लगाएंगे तो ट्रेन के सभी डिब्बे एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएंगे। उनके पास अब ज्यादा कुछ करने का ऑप्शन नहीं था। कुछ ही सेकंड्स बाद पुरुषोत्तम एक्सप्रेस कालिंदी एक्सप्रेस में पीछे से जा घुसी। ट्रेन की बोगियों में सो रहे सैकड़ों लोगों को जागने का मौका ही नहीं मिला। बोगियां एक दूसरे के ऊपर चढ़ गई। सैकड़ों लोग इन बोगियों में पिस गए। जैसे जैसे सूरज निकला, हादसे की भयावहता भी सामने आने लगी। ट्रैक के आसपास शरीर के अंग बिखरे पड़े थे। अगले दिन तीन दिनों तक रेस्क्यू ऑपरेशन चला। आंकड़ों के मुताबिक इस हादसे में करीब चार सौ लोग मारे गए और पाँच सौ से ज्यादा लोग घायल हुए थे। अब नंबर आता है असम रेल हादसे का। तारीख थी दो अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे। ब्रह्मपुत्र मेल में भारतीय सैनिक असम से सीमा तक जा रहे थे, जबकि अवध असम एक्सप्रेस गुवाहाटी जा रही थी और गैसल के नजदीक ही रुकी थी। सिग्नल खराब हो जाने की वजह से ब्रह्मपुत्र मेल को उसी पटरी पर जाने की इजाजत दे दी गई। उसने रात के डेढ़ बजे आगे से अवध असम एक्सप्रेस को टक्कर मारी। अवध असम का इंजन हवा में उड़ गया और विस्फोट की ताकत से दोनों गाड़ियों के यात्री आसपास की इमारतों और खेतों में जा गिरे। इस दुर्घटना में दो सौ अड़सठ लोगों की मौत हो गई थी और तीन सौ उनसठ घायल हो गए थे। ये घटना भारत की सबसे बड़ी और भयानक रेल दुर्घटनाओं में से एक है। उन्नीस सौ अट्ठानवे का पंजाब रेल हादसा। पंजाब के खन्ना में छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को हुए भीषण रेल हादसे में कम से कम दो सौ बारह लोग मारे गए थे। हादसा उस वक्त हुआ था जब जम्मू तवी सियालदाह एक्सप्रेस पटरी से उतरी फ्रंटियर मेल के डिब्बों से जा टकराई थी। इन दोनों ट्रेनों में कुल मिलाकर करीब दो हज़ार लोग सवार थे। यहां लुधियाना से अंबाला जा रही फ्रंटियर मेल खन्ना और चावपैल स्टेशनों के बीच पटरी से उतर गई। इस वजह से इस ट्रेन के कुछ डिब्बे बगल वाले ट्रैक पर जा गिरे। इसी दौरान दूसरी दिशा से आ रही जम्मू तवी सियालदा एक्सप्रेस पटरियों पर गिरे डब्बों से टकरा गई, जिसमें सैकड़ों लोगों ने दम तोड़ दिया। इस घटना को याद करते हुए आज भी इस हादसे में अपने को खोने वाले लोगों की आंखों में आंसू आ जाते हैं। पश्चिम बंगाल का ट्रेन पर नक्सली हमला।
तारीख अट्ठाईस मई दो हज़ार दस, पश्चिम बंगाल के झाड़ग्राम में मुंबई जा रही एक एक्सप्रेस ट्रेन को नक्सलियों ने अपना निशाना बनाया था। इस भयानक हादसे में ट्रेन के तेरह डिब्बे पटरी से उतर गए थे और इनमें से पांच दूसरी लाइन पर आ रही मालगाड़ी से टकरा गए थे। टक्कर इतनी भयानक थी कि मालगाड़ी से टकराए पांच डिब्बे पूरी तरह चिपक गए थे और मुड़े तुड़े डिब्बों के बीच फंसे यात्रियों के शरीर के हिस्से दिखाई दे रहे थे। बताया जाता है कि इस हादसे में एक सौ सत्तर से ज्यादा लोगों की मौत हो गई थी और पाँच सौ से ज्यादा लोग बुरी तरह जख्मी हो गए थे। बहरहाल ये तो भी हमने सिर्फ गिने चुने ही रेल हादसे आपके सामने रखे। देश में अब तक ऐसे बहुत से रेल हादसे हो चुके हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि अमेरिका और चीन के बाद दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा रेल सिस्टम होने के बावजूद भारतीय रेल अब भी ब्रिटिश काल के इंफ्रास्ट्रक्चर पर चल रही है। जिस हिसाब से पटरियों पर रेलवे ट्रैफिक का दबाव बढ़ रहा है, उस हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड नहीं हो पा रहा। एक ओर तो सरकार बुलेट ट्रेन चलाने की योजना बना रही है, दूसरी ओर मूलभूत ढांचे में बदलाव नहीं होने की वजह से सामान्य ट्रेनों को हादसे से बचाने में सरकार नाकाम दिख रही है। रेलवे के सामने सेफ्टी एक बड़ा मसला बना हुआ है। अगर इसे और विशेष ध्यान नहीं दिया गया तो मुमकिन है कि आगे भी इसी तरह के बड़े रेल हादसे होते रहेंगे। फिलहाल हमारी इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। आप बने रहिए और देखते रहिए news time media.